Hello friends, welcome back to my channel. Friends, अगर आप कोई बिज़नेस करना चाहते हैं और उसके लिए आपको लोन की आवश्यकता है तो इसके लिए आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, आप घर बैठे ही लोन के लिए आवेदन कर सकते हैं। तो आवेदन कैसे करना है चलिए सीखते हैं आज के इस वीडियो में। तो सबसे पहले अपने लैपटॉप में गूगल क्रोम को खोलेंगे और उसमें हम PMEGP को टाइप कर देंगे और उसके बाद में इस तरीके का ये पेज खुलेगा। तो इसके होम पेज पे हमें चले जाना है। होम पेज पे जाने के बाद में प्राइम मिनिस्टर्स एम्प्लॉयमेंट जनरेशन इसका पेज खुल जाएगा। इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, स्कीम गाइडलाइंस, इसको आप पढ़ सकते हैं, बट हमें जहाँ यहाँ पे क्लिक करना है how to apply, हमें लोन लेना है इसलिए हमें how to apply पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में इस तरीके का एक इंटरफेस खुल जाएगा। इसमें हमें PMEGP online application form for individual इस पर क्लिक करना है। तो इस तरीके से एक फॉर्म ओपन हो जाएगा और इसको हमें फिलअप करना है। इसमें Aadhaar card number, name of applicant हमें फिलअप करना है और इसमें आप कहाँ पे रहते हैं, अगर गांव में, शहर में, इस तरीके से आपके DIC को आप सेलेक्ट कर लेंगे। और इस तरीके से बहुत ज़्यादा फॉर्म है, पूरा पूरा अच्छे से पढ़कर आपको सेलेक्ट करना है। किस स्टेट में रहते हैं, किस डिस्ट्रिक्ट में रहते हैं, आपकी क्वालिफिकेशन क्या है, आपका एड्रेस क्या है, मोबाइल नंबर, सारा पैन कार्ड नंबर, इस तरीके से आप पूरा फॉर्म देखेंगे और इसको अच्छे से फिलअप कर देना है आपको। इसके बाद में आपका बैंक अकाउंट किस बैंक में है उसको सेलेक्ट करना है और उसका IFS code जो आपके पासबुक में दिया होगा उसको यहाँ पे डालना है। उसके बाद में सेव एप्लीकेंट डेटा आपको इस पर क्लिक कर देना है। और उसके बाद में आपने जो मोबाइल नंबर डाला हुआ है उसमें एक यूज़र आईडी और पासवर्ड आपका आया हुआ है, तो उसको ही आपको यहाँ पे यूज़र आईडी और पासवर्ड डाल के आपको लॉगिन कर लेना है। इससे आप चेक कर सकते हैं कि आपका लोन पास हुआ है या नहीं हुआ है। और इसकी अधिक जानकारी के लिए अपने नज़दीकी ई मित्र सेवा केंद्र में आप संपर्क कर सकते हैं। आपको और अधिक जानना है कि आपका लोन पास हुआ है नहीं हुआ है, अदरवाइज़ आपका लोन पास हो ही जाएगा। और आपको मेरी वीडियो कैसी लगी है उसको लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक ज़रूर कर दिया करें।